बागपा माले की पूर्व विधायक और जुझारू नेता महेंद्र सिंग का शहादत दिवस और इस मौके पर माले नेताउनी अलबा टिक का चौक पर एक श्रद्धांजली सभाका आयोचन किया सब्सक्राइब जांच की प्रक्रिया है अब सारा उमिद हम लोगों को खतम हो गया है अब हम लोग चाहते हैं कि महेंदर सिंग ने जिन मुद्दों पे जारखन में संगर्ष किया था लगातार जारखंड के जल जंगल जमीन के मुद्दे जारखंड के अंदर में वो लगातार जो मजदूर महनतकसों का अकलियतों का आदिवासियों का जिन मुद्दों पे लगातार वो संगर्स उठाते रहे हैं उन्ही संगर्सों के जर्ये और राजनीतिक तोर पर महंदर सिंग के हत्यारों का मोहतोर जबाब दिया जाएगा अभी जारखन बनने के 22 साल बाद लोग अभी भी महंदर जी को गुदास चेटर जी को याद करते हैं इसलिए याद करते हैं कि गुचले की काम किये हैं और आगे इस तरह से जनता ने जो इनके साथ जुड़े हैं वो जनता भी इसे आगे बढ़ा रहे हैं और हम लोग इसी के लिए आज सत्रवा संदाजली देने ही आए हैं कि जनता जाने कि महंदर जी क्या क्या काम करके गए हैं इसलिए सहदत के तौर पर हम लोग जो आज सद्दाजली दे रहें और आगे भी देते रहेंगे और निस्टी तौर पर इनकी लड़ाई को हम लोग आगे बढ़ाएंगे महंदर सिंग को आम अवाम जन मानस के लिए याद किया आता है अखलियत के मामले में याद किया आता है रोजगार, पलायन, विस्थापन साथ में जो जारखंड के वासी है उन सारे विश्वों पर उन्हें याद किया जाता है उसी एक खिराज एक पिजदत के तौर पर हम लोग यहाँ एक अठा है समता मुलक समाज की बात करते थे तो मेंदर सिंग, कामरेड मेंदर सिंग जी भी आपका पुझी वादी विवस्ताओं के खिलाब लड़ते थे सांस्क्रितिक नगरी जो हमरा जारखंड है उसको यहाँ पर भाईचारा का पुरा समता मुलक जो समाज की निर्मान की बात करते थे तो उनका एक पुझी वादी जो सक्तियां है उसके खिलाब वही हमरा सोसनवीन समाज का निर्मान था तो इसमें भी अगरिनी भूमी का कामरेड एकर आहा हो मेंदर सिंग हो सवाल यह रही है कि मैंसी म काम्रेदे जसे ने था कि सर्याम हथिा कहते है सवाल यह कि कामैंसीं के हतिया कि जाच कर रहेςést diri i कि कि बोस्ष नतीज़े पर पहुंचेगी यादि यदि नहीं तो ये मान देने में किसी कौन पक्ति नहीं होनी चाहिए कि सीड़ाइ वैसे संस्थाइम ही अब किसी केस कर उसंधान में अंचान तक नहीं पहुचबाए न्यूस एलेवन भारत के लिए राचिर से कैमरा पर संदिवाशिष के साथ धजयराल के लिए लाइक अंड शेर वीडियोस सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकोन न्यूस लावन भारत सच है तो दिखेगा